हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं जो नेक्स्ट टी टेन मैच होने वाला है दोस्तों S R O versus C W A के बीच में, जो कि रात बारह बजे खेला जाएगा। दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ, कौन से खिलाड़ी का रिकॉर्ड टी टेन में किस प्रकार है दोस्तों, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में किस प्रकार है, सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगा। चूंकि नया मैच है आपको पूरी जानकारी दूंगा दोस्तों, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं दोस्तों तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना भाइयों, और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना। और सबसे ज़रूरी दोस्तों फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो। कैसे ज्वाइन कर पाएंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। जैसे ही मोर के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला लिंक आपको इस प्रकार शो हो जाएगा। ये जो टॉप में आप लिंक देख रहे हैं ना दोस्तों, ये मेन चैनल का लिंक है। आफ्टर टॉस अगर कोई भी चेंजेस होता है तो फिर फाइनल टीम आपको इसी ग्रुप में मिलेगा। तो दोस्तों फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन जरूर से जरूर कर लेना दोस्तों। आने वाले और भी मैचेस हैं, वीडियो प्लस टीम आपको यहीं पे मिलने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों जैसे आप लिंक पे क्लिक करेंगे नीचे आपको ज्वाइन का ऑप्शन आएगा दोस्तों, एक बार आपको ज्वाइन हो जाना है। बाकी नीचे जो आप देख रहे हैं दोस्तों ये Backup Channel का लिंक है। चलिए अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ते हैं। देखो बारह बजे ये मैच होने वाला है, ठीक है। सबीना पार्क ग्राउंड पे मुकाबला होगा। यहाँ का पिच कंडीशन दोस्तों लगभग इस ग्राउंड पे सौ रन के आसपास स्कोर देखने को मिलेगा दोस्तों, इस ग्राउंड पे ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी यहाँ पे दोनों ही डिपार्टमेंट को मतलब देखोगे दोस्तों तो बैलेंस पीछे तो दोनों ही डिपार्टमेंट को सपोर्ट मिलने वाला है। चलिए सबसे पहले एस आर ओ का रिकॉर्ड देखेंगे। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में इन दोनों का रिकॉर्ड तो अभी अपडेट है नहीं, लेकिन ये आपको विकेट कीपिंग करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों इस टीम की तरफ से, ठीक है। लेकिन बैटिंग में भरपूर इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों यहाँ पे बॉनर का रिकॉर्ड जो कि ओडीआई फॉर्मेट में देखोगे छः मैच के अंदर पचासी रन बना के एक विकेट है, लेकिन टी ट्वेंटी में देखेंगे दोस्तों तो दो मैच के अंदर सत्ताईस रन स्कोर किया हुआ है। आप यहाँ पे लौरा लक्स का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों तो ये ग्यारह मैच के अंदर दो सौ अड़तीस रन है और टी ट्वेंटी में दोस्तों एक मैच के अंदर तेरह रन है। बाकी यहाँ पे ओवियन ये पाँच मैच के अंदर एक सौ छह रन बना के पाँच विकेट निकाला हुआ है। तो ये तीनों खिलाड़ी का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है दोस्तों एस आर ओ के टीम की तरफ से। बाकी यहाँ पे कार्लोस ब्राउन एक मैच के अंदर इक्कीस रन है, इनको ड्रॉप करेंगे, लेकिन याद रखना ये तीनों बैट्समैन बहुत इंपॉर्टेंट है एस आर ओ के टीम की तरफ से। ऑलराउंडर सेक्शन में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे जेवल ग्लैन जो कि यहाँ पे ग्यारह मैच के अंदर देखेंगे दोस्तों तो एक सौ तिरसठ रन स्कोर किया हुआ है। पेडे सोलमन जो कि यहाँ पे ग्यारह मैच के अंदर एक सौ दस रन बना के दस विकेट है, ये बॉलिंग भी आपको करते हुए दिख जाएंगे इस मैच के अंदर। बाकी अभिजय छह मैच के अंदर पचपन रन बना के दो विकेट है। तो ऑलराउंडर सेक्शन में इन तीनों खिलाड़ी का रिकॉर्ड आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। और बॉलिंग में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे ऑडेन स्मिथ जो कि ओडीआई में देखोगे आठ मैच के अंदर एक सौ निन्यानवे रन बना के दस विकेट है और टी ट्वेंटी में दोस्तों छब्बीस मैच के अंदर एक सौ अठहत्तर रन बना के सत्ताईस विकेट निकाले हुए हैं। तो ये भी खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो कि बैटिंग तो करते ही हैं, साथ ही साथ आपको बॉलिंग भी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों। इस वजह से इनको आप कैप्टनसी तक के लिए भी ले सकते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, खास करके कैप्टनसी के लिए। इस वजह से मैंने बताया है क्योंकि देख सकते हैं हर एक मैच में लगभग स्कोर अच्छा करते हैं, मतलब एवरेज बढ़िया है दोस्तों बैटिंग का। बाकी बॉलिंग तो आपको दो ओवर कन्फर्म करते हुए दिख जाएंगे।
बाकी निकोलसन गॉर्डन जो कि 11 मैच के अंदर 7 रन स्कोर किया हुआ है, 18 विकेट इनके नाम है दोस्तों टी टेन फॉर्मेट में, मतलब इनका भी गेंदबाजी दो ओवर फिक्स राइट आर्म फास्टर गेंदबाज है। बाकी 8 मैच के अंदर 5 रन बना के 9 विकेट निकाला हुआ है। खारी कंपेल जो कि 6 मैच के अंदर 3 विकेट निकाले दोस्तों, नौ विकेट निकाले हैं, ये इनका भी दो ओवर फिक्स रहने वाला है दोस्तों एस आर ओ के टीम की तरफ से। तो ये सारे स्टैट्स आपके आपके सामने दोस्तों, एस आर ओ के सारे रिकॉर्ड्स देख सकते हैं, टी टेन टी ट्वेंटी दोनों ही फॉर्मेट के जितने भी इन्फॉर्मेशन थे सारे डिटेल्स मैंने आपके लिए लेकर आया हूँ, ठीक है। बाकी देखो सी डब्ल्यू ए की टीम की तरफ से देखेंगे दोस्तों तो विकेट कीपर में इन दोनों का रिकॉर्ड्स कहीं पर भी अपडेट नहीं है, जो ओरिजिनल है, जो ठीक है, जो ऑफिशियल साइट्स में है। फेक साइट्स में तो बहुत सारे दोस्तों रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, उससे आपको सावधान रहना है, ठीक है। जॉर्डन हॉलिस इनका रिकॉर्ड्स अभी अपडेट नहीं है दोस्तों, इनका भी रिकॉर्ड नहीं है। बैटिंग में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे तो यहाँ पे डिवेरिस स्मिथ जो कि 6 मैच के अंदर 203 रन स्कोर किया हुआ है, लेकिन नैनोक्स इनका रिकॉर्ड अभी अपडेट है नहीं दोस्तों, ध्यान रखना है, इनको फिलहाल ड्रॉप करना है, ठीक है दोस्तों, इनका रिकॉर्ड अभी अपडेट नहीं है। पल्मर जो कि 3 मैचेस खेला हुआ है लेकिन कोई भी रिकॉर्ड इनके नाम है नहीं दोस्तों, हमारी वेट का भी रिकॉर्ड अभी नहीं है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों एंड्रे एमसीकाटी जो कि यहाँ पे 2 मैच के अंदर 15 रन स्कोर किया हुआ है, लेकिन टी ट्वेंटी में देखेंगे तो 28 मैच के अंदर तीन सौ अड़सठ रन स्कोर किया हुआ है, जो कि बहुत बेहतर रिकॉर्ड है दोस्तों, खासकर टी ट्वेंटी में। तो इनको भी अपनी टीम के अंदर ज़रूर ट्राई करना है, टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग भी करते हुए दिख जाएंगे दोस्तों, ये भी बेस्ट रहने वाले, इनको ट्राई करेंगे। बाकी यहाँ पे डेमियन ई बैंक का रिकॉर्ड देखेंगे 19 मैच के अंदर ग्यारह सौ चौरानबे रन बना के दोस्तों यहाँ पे 9 विकेट्स निकाले हैं दोस्तों। इनका भी ना बैटिंग बॉलिंग बेहतर है, खास करके बैटिंग देखोगे दोस्तों तो बहुत बढ़िया है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, ठीक है। तो यहाँ तक आप इनको अपना ना कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी ले सकते हो, अगर आप ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट करते हैं तो आप ले सकते हैं इनको, ठीक है। बाकी थवी को ट्राई यहाँ पे ड्रॉप करेंगे। एंड्री वालकर जो कि तीन मैच के अंदर फिफ्टी सेवन रन है स्कोर है इनके नाम। बॉलिंग में दोस्तों इन्होंने तेरह मैच के अंदर यहाँ पे देखोगे मेंडले का रिकॉर्ड तेरह मैच के अंदर छियासी रन बना के ग्यारह विकेट है। बाकी इन तीनों का स्टेट्स अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन याद रखना दोस्तों यहाँ पे माइकल सिल्वा बॉलिंग कर सकते हैं दो ओवर तक, बाकी यहाँ पे गरम भी दो ओवर तक बॉलिंग कर सकते हैं, गेंदबाजी बढ़िया करते हैं, ठीक है। तो ये देखो एस आर ओ और सी डब्ल्यू ए के सारे स्टेट्स आपके सामने हैं दोस्तों। चलिए अब टीम की ओर आगे बढ़ते हैं, शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। जे ऑनलेस आपके लिए बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है दोस्तों। यहाँ पे सी डब्ल्यू ए की टीम की तरफ से इनका रिकॉर्ड बढ़िया है, आपको विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे, खास करके ये चीज़ ध्यान रखना। जो देखो इन्फॉर्मेशन तो इनके बारे में T twenty T ten format का रिकॉर्ड नहीं है, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना जो इन्फॉर्मेशन इनके बारे में इनका ऑफिशियल साइट्स में लिखा हुआ है उसके बेसिस पे इनको मैं ट्राई करूंगा, क्योंकि सेफ प्लेयर इनसे बेहतर आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाले, ठीक है। लेकिन बैटिंग में तीन बैट्समैन को लिया हुआ है जिनका रिकॉर्ड्स है, खास करके देखोगे दोस्तों एस आर ओ के दो खिलाड़ी को मैंने ट्राई किया हुआ है बैटिंग सेक्शन में, और इन दोनों का स्टेट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। और इन दोनों को मैंने ट्राई किया हुआ है इसी वजह से, ठीक है। बाकी डे स्मिथ जो है ये बल्लेबाजी टीम के टॉप ऑर्डर पे करते हुए आपको देने वाले हैं, तो इनको अपनी टीम के अंदर ट्राई करना है।
लेकिन ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे दोस्तों तो CWA के दोनों प्लेयर को मैंने इंपॉर्टेंट बताया था दोस्तों, और इस वजह से मैंने ट्राई किया हुआ है। इन दोनों का स्टेट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इन दोनों का रिकॉर्ड्स काफ़ी बढ़िया है, इसी वजह से मैंने इन दोनों को लिया हुआ है। और ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे दोस्तों तो ये दोनों प्लेयर फिर काफ़ी इंपॉर्टेंट मैंने बताया था, बल्लेबाजी कर सकते हैं, हालांकि यहाँ पे पेडे सोलोमन आपको गेंदबाजी भी करते हुए दे सकते हैं, इसी वजह से मैंने इनको भी ट्राई किया हुआ है, ठीक है। तो ओवरऑल मैंने इन चारों खिलाड़ी को लिया हुआ है, जिसमें CWA के दो प्लेयर हैं और SRO के दो प्लेयर हैं। बाकी बॉलिंग सेक्शन से मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है, ओ स्मिथ, एन जॉर्डन और यहाँ पे दोस्तों एम मंडले को ट्राई किया हुआ है। ये तीन गेंदबाज बहुत बेहतर है दोस्तों, जो दो दो ओवर तक वो गेंदबाजी करते हुए देंगे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट गेंदबाज है, ठीक है। बाकी टीम प्रीव्यू आप देख सकते हैं दोस्तों, जिसमें से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बताया था दोस्तों, इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूं दोस्तों, जिनका रिकॉर्ड से बेहतर है इन दोनों के नाम, ठीक है। तो दोस्तों इस टीम को ना फिलहाल आप सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तो फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। बाकी भाइयों वीडियो को लाइक करके सपोर्ट जरूर करना, मिलते हैं बहुत जल्द अगला वीडियो में, धन्यवाद।